आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ सभी का। हमारा क्वेश्चन दे रखा है कि एक विलयन में सिल्वर का वन प्लस ऑक्सीकरण अवस्था में उपस्थित है, ठीक है। इस विलयन की 8.46 एम्पियर की धारा को 8 घंटे तक प्रवाहित करके विद्युत अपघटन करने पर एक ट्रे पर कितने ग्राम सिल्वर निक्षेपित होगा, ठीक है। पूछ रहे हैं एक प्लेट पर कितने ग्राम सिल्वर निक्षेपित होगा। ये सिल्वर की परत की मोटाई इतनी दे रखी है, ठीक है, कितनी, 0.00254 सेंटीमीटर, ठीक, परत की मोटाई, ठीक। तो ट्रे का क्षेत्रफल कितना है, ठीक, जबकि सिल्वर का घनत्व तो 10.5 ग्राम सेंटीमीटर की घात माइनस तीन इतना दे रखा है। ओके, अब दोस्तों देखो, देखने में तो बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन अगर मैं आपको बताऊं, कभी भी इस तरह का क्वेश्चन या इतना बड़ा क्वेश्चन जो आपको पढ़ने में बहुत बड़ा लग रहा हो, उसका एक सिंपल सा तरीका मैं बताता हूं, कभी भी आप दिक्कत नहीं फील करोगे। जो सिंपल सा क्वेश्चन है, मैं एक जो है आपको कंफर्टेबल जोन में ले जाके इस क्वेश्चन को सिखाने की कोशिश करूंगा कि आप बस इस क्वेश्चन को लेके हमेशा कंफर्ट जोन फील करो, ठीक है। ओके, तो दोस्तों कैसे आप कंफर्ट फील करोगे अब सिखाता हूं। जब कभी भी आपको बड़ा क्वेश्चन डेटा वाइज दे रखा हो तो उसको सॉल्व करने का बस एक सिंपल सा तरीका है, जो जो डाटा दिया है पहले वो वो डाटा आप लिख लो, ठीक है। ओके, सबसे पहले यहाँ पे देखो डाटा हमारा क्या दे रखा है कि सिल्वर की वन प्लस ऑक्सीकरण अवस्था में उपस्थित है, मतलब सिल्वर हमारा Ag प्लस, ठीक, प्लस वन इलेक्ट्रॉन, ये क्या दे देगा Ag, इस अवस्था में उपस्थित है। ओके, ठीक है, यहाँ पे हमने ये देखा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सिल्वर का एक मोल को निक्षेपित करने के लिए आप क्या देख रहे हो, एक मोल इलेक्ट्रॉन की जरूरत पड़ रही है, ठीक। इतनी चीज आपको समझ में आई कि नहीं आई? बिल्कुल समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? बिल्कुल। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। कह रहा है कि इस विलयन में एट एम्पियर धारा आई कितनी है हमारी, जो है 8.46 एम्पियर, ठीक है। डाटा आप देखते जाओ क्या क्या डाटा दे रखा है उसको आप जो है लिखते जाओ। टी हमारा कितना दे रखा है, आठ घंटे, ठीक, आठ घंटे दे रखा है, ठीक है, ओके। अब प्रवाहित करके विद्युत अपघटन करने पर एक ट्रे पर निक्षेपित सिल्वर की जो है मात्रा ज्ञात कीजिए, जबकि मोटाई, ठीक है, ये समय दे रखा है। मोटाई को हम किससे डिनोट कर लेते हैं, मोटाई को हम डिनोट कर लेते हैं डी से, ठीक, ओके। ये हमारी मोटाई है, मोटाई को हम किससे, स्मॉल डी से डिनोट कर लेते हैं, ठीक। तो स्मॉल डी से जब हमने मोटाई को देखा तो मोटाई कितनी दे रखी है, 0.00254 सेंटीमीटर, ठीक है। ट्रे का क्षेत्रफल उन्होंने पूछा है, जबकि घनत्व कैपिटल डी हमने घनत्व ले लिया, घनत्व कितना 10.5 ग्राम, ठीक, सेंटीमीटर की घात माइनस तीन ये दे रखा है। अब दोस्तों देखो ये चीजें जब आपको पता चल गई, आपको ये पता है कि इस इन चीजों की ही हेल्प से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
तो दोस्तों आपको ये समझना होगा कि कैसे हम इन चीज़ों को यूज़ करें। अभी तक आपको यही नहीं पता चल रहा था क्या क्या दिया है, अब आपको ये पता चल गया क्या क्या दिया है। अब आपको ये पता करना है कि कैसे यूज़ करना है। तो अब उस पर पूरा ज़ोर डालिए कि कैसे इन डाटा को हमें यूज़ करना है। अब यूज़ क्या करना है, कैसे करना है, इस पे दिमाग डालिए। अब देखो सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है कितने ग्राम सिल्वर निक्षेपित होगा। तो दोस्त कितने ग्राम सिल्वर निक्षेपित होगा इसको देखने के लिए आपको पहले कहाँ जाना पड़ेगा, फैराडे के द्वितीय नियम पर। फैराडे के द्वितीय नियम पर जाना पड़ेगा कि कितने ग्राम जो है द्वितीय नियम क्या है कि W इक्वल टू ठीक E upon nine six five double zero into I into T, ठीक है, बिल्कुल। ये हमारा जो है फैराडे का प्रथम सॉरी फैराडे का जो है प्रथम नियम है, प्रथम नियम का गणितीय रूप है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, आप इसको इंपॉर्टेंट डालिए। जहां पे W क्या है, जो है मुक्त पदार्थ की मात्रा है, और कैपिटल E क्या है कि मुक्त पदार्थ का तुल्यांकी भार, ठीक है, क्या है, मुक्त पदार्थ का तुल्यांकी भार। अब देखो दोस्तों मुक्त पदार्थ हमारा कौन है, आपको पता है सिल्वर हमारा मुक्त पदार्थ है। तो सिल्वर हमारा क्या है, मुक्त पदार्थ है। तो मुक्त होने वाले पदार्थ का तुल्यांकी भार कैसे निकालोगे, तो तुल्यांकी भार आप कैसे निकालोगे, आपको पता है तुल्यांकी भार क्या होता है, अणुभार बटे एन फैक्टर। क्या होता है, अणुभार बटे एन फैक्टर, ठीक, एन। तो अणुभार यहाँ पे एक एजी के एक मोल का अणुभार कितना होता है, तो एजी के जो है अणुभार होता है 108, ठीक, ये आप मान के चलिए, वैसे तो होता है 107.8 समथिंग होता है, लेकिन आप 108 अप्रॉक्स लेके चलिए, ठीक है, इसको है कितना 108 अप्रॉक्स लेके चलिए, क्योंकि कैलकुलेशन आपकी इजी हो जाएगी। 108 हमने माना, ठीक। एन फैक्टर कितना है, देखो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है, मतलब एन की वैल्यू यहाँ पे वन हो गई, ठीक है, ओके। अगर एन दो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता तो एन की वैल्यू दो हो जाती, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी हो गई, एक हो गई। तो इसका तुल्यांकी भार हमारा दोस्तों कितना आया, तुल्यांकी भार इसका आया, ठीक, क्या तुल्यांकी भार इसका आ गया हमारा 108, ठीक, इतना 108 ग्राम तुल्यांकी भार कितना आ गया, 108 ग्राम, ठीक है, ओके दोस्तों। अब इसे हम क्या कर लेते हैं, तुल्यांकी भार को भी हम थोड़ा हाईलाइट कर लेते हैं, क्योंकि ये हमारा पॉइंट जो है थोड़ा यूज वाला है, ठीक, यूज होगा इसका ज्यादा। अब देखो इतनी चीज हमारी क्लियर हो गई। अब हम वही चीजें, मैं कह रहा हूँ ना, चीजों को कनेक्ट करना सीखना पड़ेगा। अब तो जो है डब्ल्यू हमें कैलकुलेट करना है, ई हमें पता चल गया 108, ठीक, ओके, 96500। धारा हमारी कितनी दे रखी है, धारा हमारी 8.46 एम्पियर दे रखी है। हमने क्या किया, 8.46 लिख लिया। समय हमारा कितना दे रखा है, आठ घंटे दे रखा है। अब आठ घंटे दे रखा है, इसको सेकंड में हम चेंज कर लेते हैं, ठीक, आठ इंटू साठ से मिनट में बना, फिर साठ का मल्टीप्लाई कर दी, ये सेकंड में चला गया, ठीक, ओके। जब दोस्तों हम इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करके देख लेते हैं, ठीक है, बिल्कुल। तो दोस्तों अब इसे हमने सॉल्व किया है, तो सॉल्व करने पर ये हमारा कितना आ रहा है, two seven two point one eight gram, ठीक है, Seven two point one eight gram. W हमारी निक्षेपित पदार्थ की मात्रा इतनी मतलब पहले क्वेश्चन का आंसर हमें मिल गया है। वही चीज देखो, इस स्टेप, इस क्वेश्चन को स्टेप में सॉल्व करो। जब कभी भी क्वेश्चन आपको बहुत बड़ा दिखे उसको स्टेप वाइज सॉल्व करते जाओ, ठीक है। ये देखो इतना हमारा आ गया। अब दोस्तों हम देखते हैं, कह रहा है कि यदि सिल्वर की परत की मोटाई इतनी है तो ट्रे का क्षेत्रफल कितना होगा। अब हमें दूसरा क्षेत्रफल निकालना है, मतलब कैपिटल ए स्मॉल ए, मतलब सॉरी कैपिटल ए में क्षेत्रफल हम कैपिटल ए से दिखाएँगे तो हमें कैपिटल ए निकालना है। तो आपको पता है कि क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, क्षेत्रफल हमारा हो जाएगा ए, ठीक, आयतन बटे मोटाई, क्या आयतन बटे मोटाई, ठीक है, आयतन बटे मोटाई, ठीक, ये हो जाएगा क्षेत्रफल। क्षेत्रफल हमारा आयतन बटे मोटाई हो जाएगा। अब आपको दोस्तों आयतन पता करना है। अब तो भाई कहोगे आयतन तो हमें यार पता नहीं है, तो अब आयतन कैसे पता करोगे? आयतन के लिए भी एक जो है आपके पास चाबी है, ठीक है, आपके पास आयतन की भी एक की है, उसको कैसे निकालोगे? देखो आयतन हमारा क्या हो जाएगा, आयतन हमारा हो जाएगा आयतन इक्वल टू द्रव्यमान बटे घनत्व। आयतन हमारा क्या हो जाएगा, द्रव्यमान बटे घनत्व, द्रव्यमान बाई घनत्व, ये हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? यहाँ से अब आयतन आप निकाल सकते हो क्योंकि घनत्व आपको दिया है, ठीक है। ओके दोस्तों, तो द्रव्यमान हमारा देखो हमने निकाल लिया निक्षेपित पदार्थ का द्रव्यमान मात्रा, ठीक है, ये मात्रा ही तो थी, कितना हो गया। अब देखो यहाँ से आयतन हमें निकालना है, तो अब आयतन कैसे निकालोगे, आयतन इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, आयतन इक्वल टू हमारा हो जाएगा द्रव्यमान 272.18 ग्राम, ठीक, यहाँ पे आप इसकी मात्रक का भी ध्यान देते जाइए, ग्राम है, ठीक है। ओके, अब घनत्व देखो कितना दे रखा है, घनत्व हमारा दे रखा है 10.5 ग्राम सेंटीमीटर, 10.5 ग्राम सेंटीमीटर की पावर माइनस थ्री। अब ग्राम से ग्राम कैंसिल हो गया, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो हमारा आयतन कितना आ जाएगा, हमारा आयतन आ जाएगा दोस्तों कितना, 25 पॉइंट कितना आ जाएगा, 25.92 सेंटीमीटर क्यूब। इसे एमएल में भी लिख सकते हो, सेंटीमीटर क्यूब का मतलब भी एमएल होता है, ठीक है। आयतन हमारा इतना आ गया दोस्तों, ठीक है, ओके। अब दोस्तों हम यहाँ आयतन का यूज करते हैं, आयतन हमें पता है, मोटाई हमें पता है, तो क्षेत्रफल आ जाएगा। क्षेत्रफल ए इक्वल टू आयतन हमारा कितना आ गया, 25.92 डिवाइड बाई, ठीक, इसको सेंटीमीटर क्यूब में लिखिए। अब मोटाई देखो आपकी कितनी दे रखी है, मोटाई आपकी दे रखी है 0.00254, कितना, 0.00254 सेंटीमीटर। ये देखो यहाँ पे आयतन हम, सॉरी मोटाई हमारी ये दे रखी है, ये दे रखी कि नहीं दे रखी, बिल्कुल वही बता रहा है। डाटा आपको अगर पता है आप क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हो अच्छे से। अब देखो यहाँ पे सेंटीमीटर से एक सेंटीमीटर कैंसिल हुआ, अब आपका आयतन कितना, सॉरी क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, क्षेत्रफल आपका, ठीक, क्षेत्रफल, ठीक, क्षेत्रफल equal to capital A equal to आपका कितना आ जाएगा, हमारा आ जाएगा 1.02।
इंटू ठीक टेन की पावर क्या आ जाएगा? टेन की पावर फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दोस्तों हमारा ये इतना आंसर आ गया, क्षेत्रफल equal to A one point zero two into ten की पावर फोर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको पूरी चीजें बता दी हैं और मैं आशा करता हूँ कि पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको ये पूरा क्वेश्चन समझाने की कोशिश की। ये हमारा क्या है, ये हमारा आंसर है। तो मैं आशा करता हूँ ये पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।